Audio Jungle.
Hello दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel education person पर। तो दोस्तों आज आपके सामने हम फिर हाजिर हो गए हैं ट्रेडमैन सफाई कर्मचारी के कुछ मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन लेकर के। दोस्तों ये जो आज आपकी वीडियो रहने वाली है ये सफाई कर्मचारी के मोस्ट इंपोर्टेंट housekeeping chemical से रहने वाली है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Tarki A series housekeeping chemicals के बारे में, जो हमारे हाउसकीपिंग स्टाफ में बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होते हैं ये chemicals. तो दोस्तों जान लेते हैं इन chemicals के बारे में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोगों से मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल education person पर अभी नए आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा लें, जिससे कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके। दोस्तों सफाई कर्मचारी के अलावा आप अदर किसी ट्रेड की तैयारी कर रहे हैं, जैसे कुक हो गया, वाशरमैन हो गया, टेलर हो गया, मैसन हो गया, इनमें से किसी भी ट्रेड क्वेश्चन की तैयारी कर रहे हैं, ट्रेड टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं, तो आप हमारे यूट्यूब चैनल education person से इन सभी ट्रेड क्वेश्चन की तैयारी आसानी से कर सकते हैं। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो का अपना पहला क्वेश्चन। दोस्तों आज की जो वीडियो है ये हमारी Tarki A series chemical के रहने ऊपर रहने वाली है। ये जो आपके सभी chemicals हैं, कहाँ कहाँ इनका इस्तेमाल किया जाता है, ये सब हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो देखते हैं, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो का अपना पहला क्वेश्चन। हमारा पहला क्वेश्चन है, Tarki A series रसायन क्या है? तो Tarki A series रसायन क्या होता है दोस्तों, मैंने अभी बताया है। इसका राइट आंसर हो जाएगा Tarki A series रसायन हाउसकीपिंग रसायन हाउसकीपिंग रसायन होता है, जिसका उपयोग सफाई कर्मचारी अपने जीवन में काफ़ी स्थानों एवं वस्तुओं को साफ करने में इस्तेमाल में लाते हैं। Tarki A series जो है दोस्तों, इसको हम कई भागों में इसको विभाजित किया गया है। Tarki A series को जैसे टर्की ए वन हो गया, ए टू हो गया, ए थ्री हो गया, इन सभी सीरीज का इस्तेमाल अलग अलग जगह पर किया जाता है, वो सभी जानते हैं। आगे देखते हैं तो इनका इस्तेमाल कहाँ कहाँ किया जाता है। तो Tarki A series क्या है? Tarki A series housekeeping chemical होता है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन हमारा टर्की ए वन chemical का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है? तो कहाँ पे किया जाएगा दोस्तों टर्की ए वन chemical का इस्तेमाल? हमारा इसका राइट आंसर हो जाएगा Tarki A one bathroom cleaner sanitizer है, और इसका इस्तेमाल बाथरूम में सभी जगह को साफ करने के लिए हम कर सकते हैं, जैसे सिंक हो गया, टब हो गया, tiles, floor, floor tap, W C lid, jet pipe, washroom door handle, और जो हमारा टॉयलेट पेपर होल्डर होता है, जो भी हमारे इन सभी को साफ करने के लिए इस्तेमाल में लाया जाता है। क्या? टर्की ए वन का इस्तेमाल बाथरूम के लिए किया जाता है। देखते हैं अगला क्वेश्चन।
हमारा अगला क्वेश्चन है, टर्की ए वन chemical का रंग कैसा होता है और इसकी मिलावट की मात्रा कितनी होती है? तो दोस्तों क्या पूछा गया है, इसका रंग पूछा गया है और इसकी मिलावट की मात्रा पूछी गई है, डाइल्यूशन पूछा गया है। तो दोस्तों टर्की ए वन जो होता है ये हमारा ऑरेंज कलर में उपस्थित होता है और इसका डाइल्यूशन की बात करें तो हम फोर क्लीनिंग के लिए, सफाई के लिए हम इसे 20 एम एल एक लीटर पानी में मिलाएंगे और हम सैनिटाइजिंग के लिए इसे 50 एम एल एक लीटर पानी में इसको मिला सकते हैं। तो दोस्तों ध्यान देने वाली बात है, टर्की ए वन जो है सफाई करने के लिए 20 एम एल एक लीटर पानी में मिलाया जाएगा और सैनिटाइजिंग करने के लिए इसे हम 50 एम एल तक एक लीटर पानी में मिला सकते हैं। इसके यूजेज करने के तरीके भी आप देख सकते हो दोस्तों, वीडियो, वीडियो को पोस्ट करके इसको कैसे कैसे यूज किया जाता है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, टर्की ए टू chemical का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है? तो टर्की ए टू chemical का इस्तेमाल कहाँ किया जाएगा दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा Tarki A two chemical hygienic hard surface cleaner है। टर्की ए टू जो है क्या है, ये हाइजेनिक हार्ड सरफेस क्लीनर है। इस chemical का इस्तेमाल पूरे फ्लोर को साफ करने के लिए हम कर सकते हैं। मतलब एक कोई भी स्थान नहीं है ऐसा, जैसे कि हमने पिछले ए वन में देखा था वो ओनली बाथरूम के लिए किया जाता था, उसमें काफ़ी सारी जगह थी, सिंक टब वगैरह। ऐसे ही ये है टर्की ए टू का इस्तेमाल हम कहाँ करेंगे, तो इसका इस्तेमाल हम फ्लोर पर कहीं भी कर सकते हैं। फ्लोर की सफाई करने के लिए हम टर्की ए टू का इस्तेमाल कर सकते हैं। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है हमारा, टर्की ए टू chemical का रंग कैसा होता है और इसकी मिलावट की मात्रा कितनी होती है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, टर्की ए टू जो है ये ब्लू रंग में उपस्थित होता है और इसकी मिलावट की मात्रा की बात करें तो हम सामान्य सफाई के लिए इसे 20 से 30 एम एल एक लीटर पानी में मिला सकते हैं। अगर कहीं ज़्यादा गंदगी है, हैवी क्लीनिंग के लिए इसे हम 50 एम एल एक लीटर पानी में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों 20 से 30 एम एल किस में करेंगे, नॉर्मल क्लीनिंग में, और 50 एम एल एक लीटर पानी में कहाँ, हैवी क्लीनिंग में इसका इस्तेमाल कहाँ कर देंगे, तो फ्लोर की सफाई के लिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं। इसको यूज करने का तरीका दिया गया है, इसको आप वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं। तो टर्की ए टू का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है, ये फ्लोर के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। टर्की ए टू जो है ये हाइजेनिक फ्लोर क्लीनर होता है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, टर्की ए थ्री chemical का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है? टर्की ए थ्री का इस्तेमाल कहाँ करेंगे, तो इसका यार राइट आंसर हो जाएगा टर्की ए थ्री जो होता है ये ग्लास क्लीनर chemical होता है और इसका इस्तेमाल कहाँ किया जाएगा, इस chemical का इस्तेमाल हम विंडो, दर्पण, ग्लास, डिस्प्ले, कांच की सभी वस्तुओं को साफ करने के, जैसे टीवी, एलईडी, कांच हो गए, खिड़की हो गई, इन सभी को साफ करने के लिए किसका इस्तेमाल करेंगे, टर्की ए थ्री का इस्तेमाल हम इन सभी के लिए करते हैं। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन हमारा, टर्की ए थ्री chemical का रंग कैसा होता है और इसकी मिलावट की मात्रा कितनी होती है? तो देखते हैं दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा टर्की ए थ्री जो होता है ये स्काई ब्लू कलर में उपस्थित होता है और इसकी मिलावट की मात्रा की बात करें तो 20 से 50 एम एल एक लीटर पानी में हम इसे मिला सकते हैं। All type of glass and mirror, इनसे जो हमारा टर्की ए थ्री है इससे सभी प्रकार के गिलास और मिरर की सफाई हम कर सकते हैं। इसे यूज करने का तरीका देखना चाहते हो तो वीडियो को पॉज करके इसको आसानी से रीड कर सकते हो। देखते हैं अगला क्वेश्चन, टर्की ए थ्री क्या हो गया? टर्की ए थ्री हमारा ग्लास क्लीनर, विंडो क्लीनर, इन सभी के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन हो जाएगा टर्की ए फोर chemical का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है? तो टर्की ए फोर का इस्तेमाल कहाँ करेंगे दोस्तों? इसका राइट आंसर जाता है आपका टर्की ए फोर chemical जो है हमारा फर्नीचर पॉलिश chemical होता है। इसका इस्तेमाल कहाँ करते हैं? फर्नीचर की सफाई, फर्नीचर रख रखाव, फर्नीचर पॉलिश और लकड़ी का फर्श जो होता है आदि सामान इसके लिए आदि सामान में इसका इस्तेमाल किया जाता है। जो भी हमारी लकड़ियों का सामान होता है, फर्नीचर का सामान होता है, उन सभी की साफ़ सफाई और फर्नीचर की पॉलिश करने के लिए हम क्या करते हैं, टर्की ए फोर का इस्तेमाल करते हैं। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है टर्की ए फोर chemical का रंग कैसा होता है और इसकी मिलावट की मात्रा कितनी होती है? तो इसका रंग कैसा होता है दोस्तों? टर्की ए फोर जो होता है ये वाइट कलर में उपस्थित होता है और इसकी मिलावट की मात्रा की बात करें तो ये रेडी टू यूज होता है, मतलब ये पहले से ही इस्तेमाल करने के लिए तैयार रहता है। इसको पानी में मिलाने की आवश्यकता नहीं होती है। जैसा भी आता है ये डब्बे में, इसको ऐसे ही हम इस्तेमाल में ला सकते हैं। और इसको यूज कैसे किया जाता है ये भी हमने आपको इस वीडियो में दे दिया। वीडियो को पोस्ट करके उसको देख सकते हैं कैसे कैसे इसको यूज किया जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है टर्की ए फाइव chemical का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है? तो टर्की ए फाइव का इस्तेमाल कहाँ किया जाएगा दोस्तों? देखते हैं। टर्की ए फाइव chemical जो दोस्तों ये एयर फ्रेशनर लिक्विड होता है। एयर फ्रेशनर मतलब क्या होगा? इस chemical का इस्तेमाल हम ऑफिस, कॉरिडोर, वॉशरूम, कमरा आदि में दुर्गंध को हटाने के लिए इस्तेमाल में लाया जाता है। इस chemical का इस्तेमाल सभी जगह की सफाई करने के बाद में एयर फ्रेशनर के रूप में कर सकते हैं हम। जैसे कि कहीं भी ऑफिस हो गया, वॉशरूम हो गया, कॉरिडोर हो गया, इन जगह की हम सफाई करेंगे, उसके बाद में सफाई करने के बाद में इस chemical का हम इस्तेमाल करते हैं एयर फ्रेशनर के रूप में। मतलब दुर्गंध को हटाने के लिए टर्की ए फाइव का इस्तेमाल हम सफाई करने के बाद में कर सकते हैं। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन क्या हमारा? अगला क्वेश्चन है टर्की ए फाइव chemical का रंग कैसा होता है और इसकी मिलावट की मात्रा कितनी होती है? तो इसका रंग कैसा होता है दोस्तों? इसका राइट आंसर जाता है आपका, इसका रंग जो होता है वो पिंक रंग, पिंक कलर में उपस्थित होता है। टर्की ए फाइव जो है ये हमारा पिंक कलर में उपस्थित होता है। और इसके Dailution की बात करें तो हम ये रेडी टू यूज होता है, मतलब कि इसे पानी में मिलाने की आवश्यकता नहीं होती है, ये जैसा भी होता है इसे ऐसे ही इस्तेमाल में लाया जाता है। कहीं भी हम सफाई करेंगे उसके बाद में हम टर्की ए फाइव का इस्तेमाल एयर फ्रेशनर के रूप में करेंगे। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? टर्की ए फाइव का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है? ये एयर फ्रेशनर के रूप में दुर्गंध को हटाने के लिए किया जाता है। देखते हैं अगला क्वेश्चन।
दोस्तों अगर आपने हमारी इससे पहली वीडियोज़ को नहीं देखा जो सफाई कर्मचारी ट्रेड से रिलेटेड है, तो आप उन सभी वीडियोज़ को एक बार जरूर देखें। उन सभी वीडियोज़ में हमने आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट ट्रेड क्वेश्चन आपको कवर कराए हैं। उन सभी वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हम डाल देंगे, तो आप आसानी से वहाँ से देख सकते हैं। जैसे सफाई कर्मचारी टूल्स हो गए, chemicals हो गए, डस्टबिन्स हो गए, और भी काफ़ी सारी वीडियोज़ हैं, उनको नहीं देखा तो उन सभी वीडियो को आप एक बार देखिए। वो सभी आपके ट्रेड क्वेश्चन और ट्रेड रिटर्न एग्जाम में बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं, जो भी सफाई कर्मचारी के स्टूडेंट्स हैं। तो देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है हमारा, टर्की ए सिक्स chemical का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है? तो टर्की ए सिक्स chemical का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा टर्की ए सिक्स chemical जो ये हमारा टॉयलेट बाउल क्लीनर chemical होता है। टर्की ए सिक्स कहाँ होता है? ये टॉयलेट बाउल क्लीनर chemical होता है। इस chemical से शौचालय के कटोरे और मूत्र, मतलब जो हमारा टॉयलेट बाउल होता है और यूरिनल बाउल होता है, उसकी सफाई हम किससे करते हैं? टर्की ए सिक्स का इस्तेमाल हम टॉयलेट बाउल और यूरिनल की सफाई करने के लिए करते हैं। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन हमारा, टर्की ए सिक्स chemical का रंग कैसा होता है और इसकी मिलावट की मात्रा कितनी होती है? तो इसका राइट आंसर जाएगा दोस्तों, टर्की ए सिक्स का जो रंग होता है वो डार्क ब्लू में उपस्थित होता है और इसकी मिलावट की मात्रा की बात करें तो ये रेडी टू यूज होता है दोस्तों, इसको पानी में मिलाने की आवश्यकता नहीं होती है। ध्यान देने ध्यान देने वाली बात है दोस्तों, काफ़ी chemicals ऐसे हैं जिनको पानी में मिलाने की आवश्यकता होती है और काफ़ी काफ़ी chemical ऐसे हैं जिनको पानी में मिलाने की आवश्यकता नहीं होती है। तो टर्की ए सिक्स जो उनमें से एक है, इसको पानी में मिलाने की आवश्यकता नहीं होती है, ये डायरेक्टली इस्तेमाल में लाया जाता है। तो टर, Tarki A six dark blue colour में होता है और ये रेडी टू यूज होता है। इसको इस्तेमाल करने का तरीका भी हमने दे दिया है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, टर्की ए सेवन chemical का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है? तो टर्की ए सेवन chemical का इस्तेमाल कहाँ करेंगे? तो इसका राइट आंसर जाएगा दोस्तों, Tarki A seven chemical multipurpose floor cleaner chemical है। इस chemical का इस्तेमाल सभी प्रकार के फ्लोर और दीवार की टाइल्स को साफ करने के लिए किया जाता है। तो टर्की ए सेवन का इस्तेमाल कहाँ करते हैं? सभी प्रकार के फ्लोर और दीवार की टाइल्स को साफ करने के लिए हम टर्की ए सेवन का इस्तेमाल करते हैं। ये क्या है? टर्की ए सेवन जो है मल्टीपर्पज़ फ्लोर क्लीनर chemical होता है। इसको ध्यान में रखना है कि ए सेवन क्या है, तो ए सेवन है मल्टीपर्पज़ फ्लोर क्लीनर chemical. ये दो तीन बातें हैं जो आपको ध्यान रखनी है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन है हमारा दोस्तों, टर्की ए सेवन chemical का रंग कैसा होता है और इसकी मिलावट की मात्रा कितनी होती है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर जाता है टर्की ए सेवन जो ये ग्रीन कलर में उपस्थित होता है और इसकी मिलावट की मात्रा की बात करें तो नॉर्मल सॉइलिंग के लिए लिए इसे हम 20 से 40 एम एल तक एक लीटर पानी में इसे हम मिला सकते हैं। और हैवी सॉइलिंग हम चाहते हैं, हैवी सफाई करना चाहते हैं तो उसे हम 50 एम एल एक लीटर पानी में इसे मिला सकते हैं। इसे यूज करने का तरीका भी इस वीडियो में दिया गया है, इसको पॉज करके आप देख सकते हैं। तो दोस्तों क्या है ये टर्की ए सेवन जो है ग्रीन कलर में उपस्थित होता है और नॉर्मल सॉइलिंग के लिए 20 से 40 एम एल एक लीटर पानी में और हैवी सॉइलिंग के लिए इसे हम 50 एम एल तक एक लीटर पानी में इसकी मिलावट की मात्रा ला सकते हैं। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन हमारा टर्की ए नाइन chemical का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है? तो दोस्तों कहाँ किया जाएगा टर्की ए नाइन chemical का इस्तेमाल? तो इसका राइट आंसर जाता है टर्की ए नाइन chemical जो दोस्तों ये हमारा बाथरूम क्लीनर chemical होता है। इस chemical का इस्तेमाल हम rest room, washroom, sink, bathtub, दीवार और टाइल्स के लिए कीटाणुओं कीटाणुरोधक chemical के रूप में करते हैं। तो दोस्तों क्या है ये? ये जो हमारा टर्की ए नाइन है इसका इस्तेमाल हम बाथरूम क्लीनर के रूप में करते हैं, जिसके में rest room, washroom, sink, tub, bathroom के जो भी हमारे सामान से होते हैं, जैसे बाथ टब हो गया, दीवार हो गया, टाइल्स हो गए, इनके लिए कीटाणुशोधक के रूप में टर्की ए नाइन इसमें कार्य करता है। तो इसका right answer Tarki A nine bathroom cleaner chemical हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन हमारा टर्की ए नाइन chemical का रंग कैसा होता है और इसकी मिलावट की मात्रा कितनी होती है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर जाता है टर्की ए नाइन chemical जो होता है ये पर्पल कलर में उपस्थित होता है। इसकी Dailution की बात करें तो मैनुअल क्लीनिंग के लिए इसे हम 10 एम एल एक लीटर पानी में मिला सकते हैं और ज़्यादा क्लीनिंग के लिए इसे हम 40 एम एल तक एक लीटर पानी, सॉरी मशीन क्लीनिंग के लिए हम इसे हम मशीन में भी उपस्थित, दोस्तों इसमें दो क्वेश्चन बन जाएंगे। इसे मैनुअल भी हम कार्य में ला सकते हैं, मतलब हाथ से भी इसकी सफाई, हाथ से साफ़ करने में भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और मशीन में भी इसका इस्तेमाल किया जाएगा। मशीन में इसका इस्तेमाल कैसे किया जाता है? 40 एम एल एक लीटर पानी में मिलाया जाता है। अगर हम हाथ से करते हैं तो 10 एम एल तक एक लीटर पानी में इसे हम मिला सकते हैं। इसका यूज करने का तरीका भी दिया गया है, तो दोस्तों इसको रोक के देख सकते हैं। तो ए नाइन का कलर पर्पल हो जाएगा। मैनुअल क्लीनिंग के लिए इसके हम 10 एम एल एक लीटर पानी में मिलाएंगे और मशीन क्लीनिंग के लिए इसे हम 40 एम एल तक एक लीटर पानी में मिला सकते हैं। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों हमारा? अगला क्वेश्चन है Tarki A seven point one, Tarki A seven point one chemical का इस्तेमाल कहाँ किया जाएगा? तो दोस्तों ध्यान दें, Tarki A seven point one chemical का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर जाएगा Tarki A seven point one stainless steel polish chemical है। तो ये कौन सा है? A seven point one stainless steel polish chemical है। मेटल पॉलिश एक बेहतर ऑल पर्पज मेटल क्लीनर है। यह साफ और चमकीला होता है। धूमिल, जंग, पानी को हटाकर सुस्त सतह, दाग, चाक, चूना जमा, गर्मी, सीसा और पाउडर अवशेष, ऑक्सीकरण, कीड़े, टार, तेल, उंगलियों के निशान, पेड़ का रस, पक्षी गोबर, भित्ति चित्र, रंग और खरोंच यह बाद में जमा करता है। तीव्र चमक प्रदान करने के लिए मोम की महीन परत इसकी रक्षा करने में मूल चमक को बहाल करती है। तो क्या है दोस्तों ये 7.1 क्या है? ये स्टील पॉलिश chemical होता है। इससे किसका इस्तेमाल किया जाता है ये सभी हमने आपको दिया है। इस वीडियो को पॉज करके इसको एक बार ढंग से पढ़ें, ये तब समझ में आ जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन हमारा टर्की ए वन जीरो वन मतलब टर्की एक Tarki A one hundred one chemical का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है? तो इसका इस्तेमाल कहाँ करते हैं? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों Tarki A one zero one carpet shampoo cleaner कालीन और sorry Tarki A A one zero one carpet shampoo कालीन और असबाब की आंतरिक सफाई के लिए इस्तेमाल में लिया जाता है। तो दोस्तों क्या ये टर्की ए वन जीरो वन जो ये कारपेट शैम्पू क्लीनर होता है और इसका इस्तेमाल कहाँ करते हैं? कारपेट की सफाई और कालीन की सफाई करने के लिए हम वन जीरो वन का ए वन जीरो वन का इस्तेमाल हम करते हैं। तो देखते हैं दोस्तों इसके कुछ महत्वपूर्ण तथ्य। ये सभी प्रकार के कालीन और असबाब के लिए एक केंद्रित कालीन शैम्पू है। दूसरा है हमारा एक पीएच तटस्थ सुखद और सुगंधित केंद्रीय कालीन शैम्पू के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। तीसरा है सभी प्रकार के कालीनों की सफाई और असबाब की सफाई के लिए इसे इस्तेमाल करा जाएगा। चौथा है सुसंगत सूखा झाग धीरे से साफ करता है। अभी तक का ये सबसे प्रभावी ढंग से सफाई करने वाला शैम्पू है। देखते हैं शैम्पू के अवशेषों को आसानी से हटा दिया जाता है। वैक्यूमिंग इस प्रकार तेजी से परिणत में बांधा जाता है। तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ये ए ए वन जीरो वन कहाँ का है? ये ये हमारा कारपेट शैम्पू क्लीनर है। तो इसका इस्तेमाल किसके लिए जाएगा? कारपेट और असबाब की सफाई के लिए वन जीरो वन का इस्तेमाल किया जाता है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है टर्की ए स्पाइरल chemical का इस्तेमाल कहाँ किया जाएगा? तो टर्की ए स्पाइरल chemical क्या है? तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा Tarki A spiral heavy duty floor cleaner chemical है। टर्की स्पाइरल का प्रभावी ढंग से उपयोग किया जा सकता है कारखानों, कार्यशालाओं में फर्श साफ करने के लिए, होटल और रेस्टोरेंट, सार्वजनिक क्षेत्रों, कार्यालय, ब्लॉक, शौचालय आदि। यह प्रभावी ढंग से तेल, ग्रीस और गंदगी को हटाता है। सर्विस स्टेशनों में भारी गंदे क्षेत्रों और गैरेज में इसका इस्तेमाल हम कर सकते हैं। तो टर्की ए स्पाइरल का इस्तेमाल कहाँ करा जाएगा? यह हैवी ड्यूटी फ्लोर क्लीनर है। इसका इस्तेमाल हम जैसे कारखाने, कार्यालय और होटल, रेस्टोरेंट, ब्लॉक, शौचालय, इन सभी में इसका इस्तेमाल किया जाता है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन हमारा टर्की ए स्पाइरल chemical का रंग कैसा होता है और इसकी मिलावट की मात्रा कितनी होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों <clears throat> इसकी डाइल्यूशन की बात करें तो नॉर्मल सॉइलिंग के लिए इसे हम 20 एम एल एक लीटर पानी में इसका इस्तेमाल हम कर सकते हैं। और अगर हम हैवी की बात करें तो हैवी सॉइलिंग के लिए इसे हम 50 एम एल टर्की स्पायरल का इस्तेमाल एक लीटर पानी में हम कर सकते हैं। Use Tarki spiral directly without dilution, मतलब इसको हम डायरेक्टली भी इस्तेमाल में ला सकते हैं। तो इसका इस्तेमाल कैसे, नॉर्मल के लिए हम 20 एम एल एक लीटर पानी में और हैवी सॉइलिंग के लिए इसे हम 50 एम एल तक एक लीटर पानी में इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप हमारे YouTube चैनल education person पर अभी नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें। दोस्तों अगर आप सफाई कर्मचारी के अलावा कुक, वाशरमैन, टेलर, मैसन इनमें से किसी भी ट्रेड क्वेश्चन की तैयारी कर रहे हैं, ट्रेड टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं, तो आप हमारे YouTube चैनल education person से इन सभी ट्रेड क्वेश्चन की तैयारी आसानी से कर सकते हैं। इन सभी ट्रेड क्वेश्चन की वीडियोज आपको हमारे YouTube चैनल education person पर अवेलेबल करा दी गई हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट chemical के साथ जल्दी ही।
Audio Jungle.